Hello friends, welcome to my YouTube channel right to education. मैं हूं मर्जी। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हम बात करेंगे CTET के ई एडमिट कार्ड को लेकर। तो जैसे क्या है कि कुछ प्रॉब्लम ये हो गया है, जैसे किनको प्रॉब्लम ये हुआ है कि बहुत सारे लोग डाउट में ये हैं कि उनका एडमिट कार्ड जो है इनवैलिड बता रहा है, अर्थात उनका इनवैलिड इसलिए बता रहा है कि उनका फ़ोटो सिग्नेचर चेंज करने के लिए बता रहा है। तो बहुत सारे लोगों का डाउट ये है कि उनको फ़ोटो बदलना है या फिर सिग्नेचर बदलना है या फिर दोनों बदलना है, इसके बारे में हम बात करेंगे। और यहाँ पर दूसरा प्रॉब्लम ये हुआ है कि जैसे उन्होंने सिग्नेचर या फिर फ़ोटो जो है उन्होंने कल ही अपलोड कर दिया, लेकिन उसके बाद भी जो है वो अपडेट नहीं हुआ है, फिर से वो अपना ई एडमिट कार्ड डाउनलोड कर रहे हैं, तो उसी तरीके से बता रहा है कि आप अपना फ़ोटो या फिर सिग्नेचर जो है वो आप अपना जो है वो चेंज करिए। तो ऐसा क्यों हो रहा है इसके बारे में हम बात करेंगे और कब तक अपडेट हो जाएगा इसके बारे में भी हम डिटेल में जो है वो बात करेंगे। तो फ्रेंड्स, जैसे ही आप जो आपका ई एडमिट कार्ड है, आप वेबसाइट CTET की ऑफिशियल वेबसाइट से जैसे आप अपना डाउनलोड करने जाते हैं तो आपको इस तरीके का कुछ जो है वो देखने को मिलेगा, नीचे जो है वो नोटिफिकेशन में देखने को मिलेगा। तो ध्यान यहाँ पर उन लोग रखेंगे कि जैसे बहुत सारे लोगों का ये हो रहा है कि इनवैलिड बता रहा है, तो वो क्या करें कि वो भी अपना फोटो सिग्नेचर जो है वो चेंज कर दे रहे हैं। तो देखिए ऐसा बिल्कुल नहीं है, आप जो है थोड़ा सा जो है यहाँ पर उतना कठिन भी इंग्लिश वर्ड नहीं दिया हुआ है, तो यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर जो लिखा है उसके बारे में जो है आप अच्छे से पढ़ें। यदि यहाँ पर आपको दिया है कि फ़ोटो चेंज करने के लिए तभी आप फ़ोटो चेंज करें, या और या फिर सिग्नेचर दिया है तभी आप सिग्नेचर चेंज करें, या फिर दोनों दिया है कि आप अपना फ़ोटो और सिग्नेचर दोनों चेंज करें, तो दोनों आप जो है तभी चेंज करें। और यहाँ पर मैं बताना चाहूँगा कि जैसे यहाँ पर जो दिया हुआ है आपके फ़ोटो के लिए दिया है कि फ़ोटो जो है आज तेरह तारीख, अर्थात आज ही आपका तेरह तारीख है और तेरह तारीख से पहले जो है वो आपको चेंज करना था। तो आप जो है जैसे यहाँ पर फ़ोटो दिया है, तो जब आप फ़ोटो चेंज करने जाएंगे तो उस टाइम पे अपना जो आपका सिग्नेचर है आप अपने खुद से जो है स्वविवेक से जो है वो सिग्नेचर भी देखें। यदि आपका सिग्नेचर भी आपको लगे कि अच्छा नहीं है तभी आप जो है वो आप अपने से जो है वो चेंज कर सकते हैं। बाकी यदि आप नहीं चेंज चेंज करेंगे तो भी जो है वो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन यहाँ पर जो दिया हुआ है इसको आप ध्यान से पढ़ें कि यहाँ पर क्या लिखा हुआ है। अब थोड़ा सा प्रॉब्लम उनके लिए है और यहाँ पर जो है हम बात करेंगे थोड़ा सा डिटेल में भी, लेकिन थोड़ा सा प्रॉब्लम उनके लिए है। जैसे क्या है कि बहुत सारे लोगों का इनवैलिड बता रहा है, तो मैं यही कहूँगा कि जिनका इनवैलिड बता रहा था अब उनका जो है वो सही हो गया है, वो भी अपना जो है वो चेक कर सकते हैं। कल से ही जो है वो चेक उनका भी मतलब डेट जो है वो मिलना स्टार्ट हो गया है। अब यहाँ पे प्रॉब्लम इनको हुआ है कि जैसे जो यहाँ पर फ़ोटो सिग्नेचर के लिए बता रहा है तो आपका जो है कल ही आपने फ़ोटो और सिग्नेचर जो है वो चेंज कर दिया है, लेकिन अभी तक जो है आप जैसे ही अपना एडमिट कार्ड खोलने जा रहे हैं तो आपको इस तरीके से जो है फिर से वहीं देखने को मिल रहा है, जो कि आज लास्ट डेट भी है। तो देखिए मैं बताना चाहूँगा यहाँ पर जो है थोड़ा सा यहाँ पर ध्यान रखिएगा कि जिनका जो है अपडेट अभी तक नहीं हुआ है, बाकी जिनका अपडेट हो गया है वो जैसे ए, मतलब आप खोल रहे हैं आपका इनवैलिड बता रहा है, डेट नहीं बता रहा है, तो आप बिल्कुल निश्चिंत हो जाइए, आपका एडमिट कार्ड जो है कुछ देर के बाद जो है वो आपको देखने को मिलेगा, आपका डेट जो है कि कब आपका परीक्षा है। लेकिन यहाँ पर जो है जिनका अपडेट नहीं हो रहा है और एडमिट कार्ड डाउनलोड करने जा रहे हैं तो पहले जैसे दिखा रहा था फ़ोटो रिमूव के लिए उसी तरीके से दिखा रहा है। तो दरअसल आप क्या करें, दरअसल क्या है कि जैसे आप जो भी वेबसाइट है जहाँ से आप जो है फ़ोटो चेंज करने के लिए, सिग्नेचर चेंज करने के लिए जा रहे हैं, तो आपको जैसे आप चेंज करेंगे तो आपको दो तरीके का पोर्शन मिलेगा। एक यहाँ पे रहेगा आपका फ़ोटो और यहाँ पर रहेगा आपका सिग्नेचर, जो कि आपका ये ओल्ड वाला रहेगा। बाकी यदि आप जो नया अपडेट करेंगे तो यहाँ पर क्या है कि आपका सिग्नेचर रहेगा। यदि आप सिग्नेचर करेंगे तो नया सिग्नेचर यहाँ रहेगा और फ़ोटो चेंज करेंगे तो आपका नया फ़ोटो जो है वो यहाँ रहेगा। और यदि दोनों आप चेंज करेंगे तो यहाँ पर दोनों जो है वो नया हो जाएगा। तो मैं यही कहूँगा कि जैसे आप यहाँ ने जो आप जो है यहाँ पे अपना चेंज जो है वो कर दिए, फिर आप जो है वेबसाइट को बैक जाइए, फिर जो है आप लॉगिन करिए। यदि आप लॉगिन करते हैं तो ये आपको जो है चारों दिखता है, चारों अर्थात आपका ये पुराना वाला और सिग्नेचर भी पुराना वाला, फ़ोटो नया वाला और सिग्नेचर जो है नया वाला। यदि इस तरीके से दिखाता है तो मैं यही कहूँगा कि आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, आपका जो है प्रोसेसिंग में है और आपका अप्रूवल मिल जाएगा। अब जैसे क्या है कि बहुत सारे फ्रेंड्स क्या कर रहे हैं कि आपका इसी तरीके से दिखा रहा है, वो क्या कर रहे हैं कि वो फिर से अपना फ़ोटो जो है वो फिर से अपडेट कर रहे हैं। तो देखिए इस तरीके से आप करेंगे तो आपका पहले वाला अप्रूवल में गया था जो कि आप उस फोटो को हटा दिए हैं, तो इस तरीके से आपको प्रॉब्लम हो जाएगा, आपका एडमिट कार्ड जो है वो नहीं आएगा। यदि आपको इस तरीके से दिखा रहा है लॉगिन करने के बाद कि आपका लॉगिन जैसे आप कर रहे हैं तो आपका जो है ये चारों जो है वो दिखा रहा है, दो पहले वाला फ़ोटो सिग्नेचर और जो आपका नया है वो फ़ोटो सिग्नेचर। फिर उसके बाद जो है आप कुछ देर के बाद जो है आपका अप्रूवल मिल जाएगा, एक्सेप्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है आपका सिर्फ नया वाला जो है वो दिखाएगा, पुराना वाला जो है वो हट जाएगा। तो ये जो है यहाँ से आपका इसका मतलब अपडेट हो गया। क्योंकि देखिए मैं यही कहूँगा कि आप यदि बार-बार इसमें छेड़खानी करते हैं तो आपको ही इसका नुकसान जो है वो भुगतना पड़ेगा, क्योंकि ये पहली बार नहीं हुआ है, ये तीसरी बार जो है वो आपको फ़ोटो सिग्नेचर चेंज करने के लिए दिया जा रहा है, इसके पहले भी दिया, दिया गया था। तो देखिए मैं यही कहूँगा कि जो नीचे लिखा हुआ आ रहा है उसको ध्यान से पढ़िए। बहुत सारे लोग साइबर कैफ़े पे जा रहे हैं, बहुत सारे साइबर, क्योंकि ये जो आपने फॉर्म भरा है ये तो साइबर कैफ़े वाले ही गलती किए हैं, उस टाइम पर उन्होंने अच्छा फ़ोटो सिग्नेचर अच्छे से किए डाले होते, अपलोड किए होते, तो इस तरीके का प्रॉब्लम नहीं हो रहा। तो आप जो नीचे इंट्रोडक्शन लिखा हुआ है वो जो है आप ध्यान से पढ़ें। फिर अब क्या है कि जैसे आपका एक्सेप्ट हो गया, अब आपका फ़ोटो सिग्नेचर एक्सेप्ट हो गया और यहाँ पे जो है जब आप अपना लॉगिन कर रहे हैं तो आपका जो नया फ़ोटो नया सिग्नेचर है वही सिर्फ दिखा रहा है। लेकिन आप जैसे आप अपना ई एडमिट कार्ड जो है वो डाउनलोड करने जा रहे हैं तो वहाँ पे जो है वो आपका इनवैलिड दिखा रहा है या फिर वहाँ पे लिख रहा है रिमूव फोटो सिग्नेचर। तो देखिए आप उससे बिल्कुल मत जो है बिल्कुल मत घबराइए, उससे कोई नहीं होने वाला है क्योंकि आपका एक्सेप्ट हो गया है। फिर आप कुछ देर के बाद जो है वो चेक करेंगे तो आपका जो है डेट जो है वो दिखा देगा। तो इसलिए जो है यदि यहाँ पे एक्सेप्ट लिख दिया फिर वहाँ पे रिमूव सिग्नेचर फ़ोटो दिखा रहा है तो आप फिर से जो है आप अपना फ़ोटो सिग्नेचर मत चेंज करिए। यदि आप चेंज करते हैं तो आपको ही दिक्कत होगा। और आप, मैं बता दूं कि आज जो है आपका लास्ट डेट है और जो CTET का फॉर्म भरने का डेट, डेट होता है, लास्ट डेट होता है और सिग्नेचर फ़ोटो अपलोड, अपलोड करने का लास्ट डेट होता है, पेमेंट का लास्ट डेट होता है, तो CTET का जो होता है वो तीन बज के तीस मिनट अर्थात पंद्रह बज के तीस मिनट।
तो ये जो है आपका तीन बजे, साढ़े तीन बजे जो है साइट ऑफ हो जाएगा। तो यदि आपको प्रॉब्लम है तो साढ़े तीन बजे तक जो भी चेंज करना चाहते हैं वो चेंज कर लें और बार बार उसमें जो है आप छेड़खानी ना करें, क्योंकि आप इस बार फ़ोटो सिग्नेचर अपलोड करने जा रहे हैं तो थोड़ा सा अच्छे से डाउनलोड करिएगा, फ्रेश फोटो जो होगा वही डाउनलोड करिएगा। और फिर और फिर मैं यहाँ पर बता देना चाहूँगा कि जैसे कल जो है बहुत सारे लोगों का इनवैलिड बता रहा था, या फिर बहुत सारे लोगों का एक तारीख से तेरह जनवरी को जो पेपर था, तो कल क्या था कि कल उन लोग चेक कर रहे थे तो उनका डेट दे दिया कि आपका एक जनवरी को पेपर है, दस जनवरी को पेपर है, तेरह जनवरी को पेपर है। अब क्या है कि अब उन लोग चेक कर रहे हैं तो उनका इनवैलिड बता रहा है, या फिर लिख रहा है नीचे कि आपका जो पेपर है वो एक तारीख से तेरह तारीख तक के बीच में है। अब फिर जो है वो फिर घबरा जा रहे हैं कि हमारा क्या हो गया। तो देखिए ऐसा जो है वो टेक्निकल इशू है, टेक्निकल जो है वो इशू है। आप कंफर्म हो जाइए कि आपका यदि एक बार दे दिया कि आपका पेपर जो है एक तारीख से तेरह तारीख के बीच में है तो आपका पेपर एक तारीख से तेरह तारीख के बीच में ही होगा। थोड़ा बहुत टेक्निकल इशू है क्योंकि इतने लोग फॉर्म भरे हैं, इतने लोग का पेपर है और ऑनलाइन एग्जाम हो रहा है, तो टेक्निकल इशू के कारण जो है ये आपका कभी-कभी दिखा दे रहा है कि आपका दस जनवरी को पेपर है और फिर कभी-कभी दिखा रहा है कि आपका एक तारीख से तीस तारीख तेरह जनवरी के बीच में जो है वो पेपर है। तो आप इसे बिल्कुल घबराइए मत, आपका जनवरी में जो है वो पेपर है, दिसंबर में नहीं पेपर है। तो एक आध दो दिन के बाद जब साइट फ्रेश हो जाएगा और अच्छे से काम करने लगेगा तो आपका जो है वो आपका एग्जाम सेंटर जो है, अरे सॉरी एग्जाम सेंटर नहीं, एग्जाम सिटी जो है वो आपको देखने को मिलेगा कि कौन से सिटी में जो है वो आपका एग्जाम है। बाकी जब आपका एग्जाम रहेगा उसके दो दिन जो है पहले जो है वो आपका ओरिजिनल एडमिट कार्ड आएगा, जिसको लेकर जो है आपको परीक्षा देने जाना है। तो फ्रेंड्स यही था, आप निश्चिंत रहें, आप बिल्कुल चिंता मत करें। और जिनका भी फोटो सिग्नेचर का प्रॉब्लम है वो नीचे जो इंट्रोडक्शन दिया हुआ है कि आपको फोटो चेंज करना है, सिग्नेचर चेंज करना है कि दोनों चेंज करना है, यदि वहाँ पर आप ध्यान से पढ़िए जो लिखा हुआ है वहीं सिर्फ आप चेंज करिए। और एक बार चेंज करने के बाद आपका जो ए, मतलब प्रोसेसिंग में है तो उसको बार बार अपडेट मत करिए, क्योंकि क्या है कि कल जो है बहुत सारे फ्रेंड्स थे जि, जिनका जो है फ़ोटो सिग्नेचर प्रॉब्लम था और कल उन्होंने जो है वो अपलोड कर दिया। वो हमारे पास खुद फ़ोन किए और उन्होंने बोला कि हमारा जो है वो एक्सेप्ट हो गया है, लेकिन अभी जो है वो डेट नहीं बता रहा है। तो उनका एक्सेप्ट हो गया तो कुछ देर के बाद उनका डेट भी जो है वो बता देगा। तो मेरे कहने का मतलब यही है कि आप बार बार जो है छेड़खानी मत करिएगा, क्योंकि एक बार एक्सेप्ट के लिए जाएगा फिर आप इधर से दूसरा चेंज कर देंगे तो इस तरीके से आपका नहीं चेंज जो है वो एक्सेप्ट हो पाएगा। तो इस तरीके से आपका ही एडमिट कार्ड जो है वो नुकसान होगा। बाकी जो कुछ भी प्रॉब्लम हो रहा है वो टेक्निकल इशू के कारण प्रॉब्लम हो रहा है और बाकी जो है कोई प्रॉब्लम जो है वो नहीं था। तो फ्रेंड्स ये जो था अपडेट था। यदि आप फिर भी यदि कोई आपको प्रॉब्लम लग रहा है और नहीं मतलब आपको लग रहा है कि नहीं गलत हो रहा है या फिर इसके अलावा भी कोई प्रॉब्लम है तो जो कमेंट बॉक्स है उसमें जो है हम अपना व्हाट्सअप नंबर या फिर नंबर जो है वो शेयर किए रहेंगे, तो वहाँ से जो है आप हमसे व्हाट्सअप जो है वो कर सकते हैं। आपको हम जो है जो कोई भी सुविधा होगा हम आपको सुविधा जो है वो दे देंगे और जो है जो कोई भी प्रॉब्लम होगा वो हम आपको जो आपका भी प्रॉब्लम होगा उसका हम सोल्यूशन जहाँ तक जो है हम उसका सोल्यूशन जो है आपको बताएंगे। बाकी जो है आपकी इच्छा है, आप अपने स्व विवेक से जो है खुद से करिएगा और दूसरे के बिल्कुल भरोसे मत रहिएगा। और मैं यही कहूँगा, बार बार यही कह रहा हूँ कि जो नीचे लिखा हुआ है उसको आप ध्यान से पढ़िए कि वहाँ पर क्या लिखा हुआ है और जो लिखा हुआ है वही काम जो है वो करिए। और जो कोई भी अपडेट आता है बिल्कुल हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, all the best. Thank you for listening, God bless you all, thank you.